हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे लेक्चर नंबर टू नाउन का। तो यहाँ पर आज हम रूल नंबर फोर देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर किसी ने लेक्चर नंबर वन ना देखा है तो पहले वो देखें, उसके बाद ही लेक्चर नंबर टू देखें, ठीक है। आइए शुरुआत करते हैं हम लोग। देखिए रूल नंबर फोर, यहाँ पर रूल नंबर फोर क्या कहता है, कुछ नाउन दिखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन इनका प्रयोग हमेशा प्लूरल में होता है। यानी कुछ ऐसे नाउन भी होते हैं जो देखने में क्या लगते हैं, सिंगुलर है, लेकिन होते क्या हैं, प्लूरल। प्लूरल का मतलब है एक से ज्यादा का काम करते हैं, जैसे clergy, infantry, cattle, children, gentry, police, people, poultry, peasantry, ठीक है, कैवलरी एक्सेट्रा। तो ये ऐसे नाउन हैं जो कैसे दिखते हैं, सिंगुलर, बट होते कैसे हैं, प्लूरल। तो आइए देखिए इनमें कैसे किसके question आता है। देखिए, जैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर मैं समझाने की कोशिश करूं, cattle is grazing in the field, ठीक है। अब यहां पर आपको लग रहा होगा ये बिल्कुल परफेक्ट सेंटेंस है, लेकिन यहां पर जैसा कि इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बोला गया है, वो क्या कहा गया है कि दिखते सिंगुलर है पर है क्या, प्लूरल। तो यहाँ पर जो कैटल है वो एक से ज्यादा के लिए यूज हो रहा है, तो यहाँ पर इज ना लगाकर हम क्या लगाएंगे, आर, ठीक है। अब ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। तो इस तरीके से एरर देता है। आइए सेकंड वाला एक और एग्जांपल देखते हैं इसमें। देखिए, जैसे मैं कहता हूं police has arrested, police arrested the thieves, ठीक है। अब यहां पर एक चीज देखिए, जो पुलिस है वो एक से ज्यादा का काम कर रहा है, तो यहां पर मैंने आपको बताया है कि जो हैव है यहां पर ये लगेगा तब जाके ये सही होगा। क्यों? क्योंकि जो हैज है वो सिंगुलर काउंट करता है, यानी वो हैज क्या है, सिंगुलर काउंट करता है, यानी हैज है, इज है, ये ऐसे वर्ड्स हैं जो क्या काम करते हैं, सिंगुलर। और प्लूरल के लिए आर है, हैव है, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। I hope कि ये अब ये सेंटेंस अब ठीक है, यानी ये हैज नहीं आएगा, ना ही यहां पर इज आएगा। नेक्स्ट देखिए, एक और ले लेते हैं। <clears throat> There are no gentry, sorry, gentry in the town.
ठीक है, ये सेंटेंस परफेक्ट है क्योंकि यहाँ पर आर लगा हुआ है और आर यहाँ पर जेनरिक के लिए लगा हुआ है, तो जेनरिक ऐसा है प्लूरल, इसलिए। ठीक है, आई होप कि ये जो रूल फोर है आपको समझ आया होगा। तो देखिए ऐसे ही करके क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं, चाहे वो सीटेट का एग्जाम हो, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, चाहे वो डीएसएसबी या फिर कोई भी अदर Competitive Exam हो। मैं एक आपको डायरेक्शन देने का काम कर रहा हूँ ताकि आप question को समझ पाएं और अपने आप से भी question खुद से कर पाएं। ठीक है, आई होप कि रूल फोर आपको समझ आया होगा। आइए रूल फाइव की बात करते हैं अब। देखिए बहुत ही आसान रूल है, बहुत ही अच्छा। रूल फाइव क्या कहता है, यदि किसी नाउन के बाद प्रीपोजिशन आता है एवं फिर वही नाउन रिपीट करता है तो वह नाउन सिंगुलर कहलाता है। देखिए वैसे आपको मैं बता दूं प्रीपोजिशन क्या होता है, पहले प्रीपोजिशन जान लेते हैं। After, in, on, at, near, between, ऐसे जो शब्द होते हैं ये प्रीपोजिशन का काम करते हैं। ठीक है, फिलहाल अभी प्रीपोजिशन नहीं पढ़ना है हमने, प्रीपोजिशन बाद का टॉपिक है। यहाँ पर जो टॉपिक है वो ये है कि नाउन के बाद अगर कोई प्रीपोजिशन आता है और फिर वही नाउन जो है रिपीट करता है। जैसे कहने का मतलब क्या है, रूल के तौर पे समझिए, जैसे नाउन है, ठीक है, फिर कोई प्रीपोजिशन आता है, ठीक है, और फिर कोई नाउन आता है, तो यहाँ पर यह बताने की कर-, कोशिश कर रहा है कि जो नाउन है ना वो कैसा होना चाहिए, यहाँ पर सिंगुलर होना चाहिए। ठीक है, जो नाउन है यहाँ पर दोनों ही सिंगुलर होने चाहिए। ठीक है, आइए इस पे एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं, कहने की क्या कोशिश कर रहे हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल यहाँ पर समझाता हूँ आपको। <clears throat> जैसे मैंने आपसे कहा शिप आफ्टर शिप इज अराइविंग, ठीक है, तो डबल आर आएगा, इज अराइविंग। ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या आया, प्रीपोजिशन आया। प्रीपोजिशन से पहले क्या आया, नाउन आया, दोनों ही नाउन है क्योंकि नेम शो कर रहा है शिप। ठीक है, अगर यहाँ पर मैं ये सेंटेंस अगर इस तरीके से लिखा होता है, जैसे कहने का मतलब है शिप्स आफ्टर शिप्स, ठीक है, तो ये दोनों ही सेंटेंस गलत हो जाते हैं, यानी, यानी सॉरी ये दोनों ही वर्ड्स गलत हैं क्योंकि यहाँ पर कैसा वर्ड आएगा, सिंगुलर। ठीक है, मैंने यहाँ पर भी मेंशन किया है, यानी यहाँ पर एस नहीं आएगा। उसके बाद ये वाला सेंटेंस बिल्कुल ठीक है, ये गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर एस लगाया हुआ है। ठीक है, और हम लोग देख लेते हैं, एक और सेंटेंस देख लेते हैं, टाउन आफ्टर टाउन, ठीक है, वाज डिवास्टेटेड।
ठीक है, अब देखो यहाँ पर आपका नाउन आया, फिर एक प्रीपोजिशन आया, फिर वही नाउन सेम आ गया यहाँ पर। तो ये जो नाउन का कॉम्बिनेशन बना है यहाँ पर, इसके बीच में एक प्रीपोजिशन है, तो ये दोनों ही नाउन कैसे होंगे, सिंगुलर होंगे। यानी ये नहीं होगा यहाँ पर कि टाउन में एस लगा दूं मैं ऐसे करके, टाउन आफ्टर टाउन, जो कि आपको एक मिस्टेक देता है एग्जाम में, जो कि गलत माना जाता है। ठीक है, ये जो चीज है ये गलत होगी। क्लियर? I hope कि ये चीज क्लियर हो गई होगी। तो रूल फाइव भी यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे देखते हैं इसको रूल सिक्स पे। रूल सिक्स भी जो है काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर बोला गया है हाइफनेटेड नाउन। हाइफनेटेड नाउन क्या होते हैं ये मैं बता देता हूं अभी। का प्रयोग प्लूरल फॉर्म में नहीं होता है, यानी हाइफनेटेड नाउन का प्रयोग प्लूरल फॉर्म में नहीं होता है, यानी एक से ज्यादा के लिए नहीं होता है। देखिए मैं आपको सिंपल से एग्जांपल के तौर पर बता देता हूँ हाइफनेटेड है क्या। देखिए इस तरीके से अगर मान लीजिए एक सेंटेंस में लेता हूं, Neha gave me three hundred rupee notes. देखिए यहां पर ये जो नाउन आया ना, ये क्या है, हाइफनेटेड नाउन है। अगर मैं यहां पर एस लगा दूं हाइफनेटेड के बाद, ठीक है, यानी हाइफनेटेड के बाद एस लगा दूं तो ये सेंटेंस मेरा गलत हो जाएगा, यानी यहां पर एस नहीं आएगा। ठीक है, हाइफनेटेड के बाद जो रहेगा आपका वो वर्ड कैसा रहेगा, सिंगुलर रहेगा। इस चीज की पहचान कर सकते हैं आप। ठीक है, और एक सेंटेंस ले लेते हैं सिंपल से समझाने के लिए। जैसे मैंने कहा Ankur stay in five star. अब यहां पर स्टार्स नहीं कर सकता मैं, स्टार्स करते ही मेरा गलत हो जाएगा। ठीक है, होटल्स, ठीक है, यहां लगा सकते हैं, यहां नहीं लगाएंगे, स्टार्स नहीं होगा, ये नहीं होगा, गलत, गलत माना जाएगा सेंटेंस। I hope कि ये रूल सिक्स भी आपको समझ आ गया होगा कि मैंने किस तरीके से समझाने की कोशिश की है आपको हाइफनेटेड नाउन। ठीक है, मैं अभी भी बता रहा हूं कि मैं आपको सिर्फ डायरेक्शन देने का काम कर रहा हूं किस तरीके से नाउन क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, ये एक तरीका है, उसके बाद हम आगे करते हैं। रूल सेवन देखिए क्या है, रूल सेवन क्या कहता है। रूल सेवन कहता है पोजेसिव प्रोनाउन। पोजेसिव प्रोनाउन जैसे मैंने शॉर्ट में बता दिया यहाँ पर, हिज, हर्स, योर्स एक्सेट्रा के साथ एपोस्ट्रोफी का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे बहुत ही सिंपल है, मैं अगर आपको एक सेंटेंस बताऊं तो यहाँ पर आप कहोगे, जैसे मैंने यहाँ पर लिया योर्स एपोस्ट्रोफी फेथफुली, ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका गलत माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यूअर्स के साथ कभी, यानी जो यूअर्स है, यानी जो पोजेसिव है, उसके साथ कभी भी एपोस्ट्रोफी एस नहीं आएगा। ठीक है ना, ये चीज आपको याद रखनी है। <clears throat> आगे देखते हैं और एक आधा देख लेते हैं इसमें सेंटेंस, यानी ये सेंटेंस कैसे सही होगा मेरा, यूअर्स फेथफुली। अब सही है ये सेंटेंस, ये अब ठीक है, ये गलत है। और देख लेते हैं, जैसे एग्जांपल अगर मैं कहूँ आपसे हर्स पेन, यानी देखो यहाँ ये ठीक है सेंटेंस, अगर यहाँ पर इस तरीके से लिख देगा तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, I hope कि मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि पोजेसिव प्रोनाउन के साथ एपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल नहीं करते हैं, चाहे आपका कोई भी हो, चाहे आपका his book हो, ठीक है, एफ his book, तो यहाँ पर यह भी सेंटेंस गलत माना जाएगा, केवल his book होगा, his book. ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, शायद कुछ चीज़ें आपको पता भी हो। ठीक है, मैं बिल्कुल बेसिक से लेके चल रहा हूँ आपको, ये सेंटेंस गलत होगा, ये है एपोस्ट्रोफी एस। I hope कि ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। आगे करते हैं रूल एट पर, तो रूल सेवन भी क्लियर हो गया। रूल एट पर देखते हैं। रूल एट क्या कहता है, नॉन लिविंग यानी निर्जीव वस्तु के साथ एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग ना कर ऑफ का प्रयोग करते हैं। यानी क्या बात कही गई है रूल एट में, तो इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल के तौर पे भी समझते हैं। ये कहने का मतलब क्या है कि जो नॉन लिविंग चीजें होती है ना, उसके साथ एपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ एग्जाम्पल के तौर पे फैंस ब्लेड, ठीक है, अब ये फैंस के जो ब्लेड हैं, ठीक है, जो ब्लेड होते हैं जो पंखे के, वो शार्प हो सकते हैं, कैसे भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर जो ये जो फैन है वो कैसा है, नॉन लिविंग, और नॉन लिविंग के साथ एपोस्ट्रोफी एस नहीं आता, यानी ये सेंटेंस गलत माना जाएगा। यानी इसके साथ क्या आएगा आपका फैन, ये sorry blade of a fan, ठीक है, ब्लेड ऑफ फैन, ऐसे कर सकते हो, ये बिल्कुल सही है। यानी यहाँ पर मैंने बताया आपको ऑफ का इस्तेमाल किया है, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। क्लियर। और भी बहुत सारी चीजें हो सकती है नॉन लिविंग में, तो मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि नॉन लिविंग में हम एपोस्ट्रोफी एस का इस्तेमाल नहीं करते हैं। ठीक है, और भी कह सकते हो, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको एक और सेंटेंस लूँ, टेबल्स लेग, टेबल्स के जो पैर होते हैं यानी जो उसके, तो ये भी सेंटेंस गलत माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या आएगा, सॉरी, लेग्स ऑफ टेबल, ठीक है, अब ठीक है, क्लियर, ये सेंटेंस ठीक है क्योंकि यहाँ पर नॉन लिविंग के साथ क्या आएगा आपका, ऑफ आएगा। क्लियर। एक और नाइन है, नाइन तो इसी से मिलता जुलता है, यानी लिविंग के साथ क्या आएगा, एफोस्ट्रॉफी आएगा, बहुत सिंपल। तो नाइन रूल क्या कहता है, एफोस्ट्रॉफी का प्रयोग पोजेसिव केस के लिए जीवित वस्तुओं के लिए लिविंग के साथ किया जाता है। अब ये कहने का क्या मतलब है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं इसको भी समझा देता हूँ बहुत ईजी वे में। जैसे मैं कहता हूँ अ काउ हॉर्न, यानी गाय के जो सींग, ठीक है, यानी जो काउ है यहाँ पर क्या है, लिविंग है, ये बिल्कुल ठीक है। ऐसा नहीं देख सकते आप इसको हॉर्न ऑफ काउ, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत माना जाएगा इंग्लिश के अंदर। क्यों? क्योंकि लिविंग के साथ क्या आता है, एपोस्ट्रोफी एस आता है, जबकि नॉन लिविंग के साथ एपोस्ट्रोफी एस नहीं आता है। और एक ऐसा एग्जांपल देख लेते हैं, अ वुमेन पर्स, ठीक है, आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी। देखो ये वुमेन क्या है, लिविंग है यहाँ पर, और उसका क्या है, पर्स, यानी इसको ऐसे देखने को नहीं मिलेगा पर्स ऑफ वुमेन। ये सेंटेंस अगर कहीं भी देखने को मिलता है तो ये मेरी बात ध्यान रखें, ये गलत माना जाएगा, ये सेंटेंस गलत है, ठीक। आई होप कि ये जो मैंने रूल्स कराए हैं आपको, ये आपको सारे समझ आए होंगे, ठीक है। तो इसी के साथ मैं ये जो लेक्चर है कंप्लीट करता हूँ। नेक्स्ट लेक्चर जल्दी ही लेकर आता हूँ मैं, जिसमें नाउन का एंड करता हूँ मैं। नाउन देखिए, मैंने अपनी तरफ से लेक्चर टू के अंदर जितनी जितनी इंपॉर्टेंट बातें थी वो सारी डाल दी हैं। रूल फोर में मैंने आपको बताया रूल, तो इस तरीके से मैंने ये नाउन को समझाने की कोशिश की है और डिफ़िकल्टी को ख़त्म करने की कोशिश की है, क्योंकि जिस तरीके से मेरे को भी प्रॉब्लम होती थी नाउन को समझने में, कहाँ कहाँ एरर आते हैं, तो उस तरीके से। अब देखिए आपको मैं बता भी देता हूँ जैसे एग्जाम में question मिलेगा कैसे। देखिए एक अगर मैं आपको बताऊँ, जैसे पहले वाला ही question ले लूँ तो इसमें ऐसे करके दे देंगे, ठीक है, cattle, uh, is grazing in the field, ठीक है, ये पहले वाला ही मैंने ले लिया है। तो यहाँ पर इसको ब्रेक कर देंगे ऐसे करके और यहाँ लिख देंगे नो एरर।
समझ रहे हो? तो ए वाले में गड़बड़ है, बी वाले में गड़बड़ है, सी वाले में गड़बड़ है, या डी नो एरर, कोई एरर नहीं है इसमें। तो इस तरीके से बना के देता है वो। तो आपको तो पता ही है, पहले वाले से कनेक्ट कीजिए आप, तो आपको समझ में आ रहा है कि पहले वाले में गड़बड़ है। क्यों? क्योंकि कैटल जो है कैसा शब्द है, प्लूरल। ठीक है, आई होप कि ये जो लेक्चर है आपको समझ आया होगा। तो इसी के साथ में ये जो लेक्चर है कंप्लीट करता हूँ। Thank you.